नमस्कार हमारे चैनल अवधेश कुमार में आपका स्वागत है थोड़ा लंबा समय हो गया आपके बीच में आने गेरी हो गई उसके लिए माफी चाहते हैं मुंगेर थोड़ा डिस्टर्ब हो गया था और हम पत्रकारिता से जुड़े हुए है तो इसके चलते जो है सो हमारे उपर पर ज्यादा जिम्मेदारी आ गई थी और चुकि बड़े एजेंसी के हम जर्नलिस्ट है तो बहुत ज्यादा प्रेसर हमारे उपर पर था कि एक बात प्रफेक्ट होना चाहिए हवा हवाई नहीं तो थोड़ा तनाव में थे तो तनाव में वीडियो बनता नहीं आज एक आपको हम बहुत सुन्दर सब्जेक्ट वर जो है सो वीडियो दे रहे हैं मुंगेर के गन मेकिंग हिस्ट्री के बारे में बता रहे हैं मुंगेर का बहुत नाम सुनते होंगे गन लीगल इलीगल दोनों में सुनते होंगे तो आज हम आपको लीगल इलीगल दोनों के ब जिला है जिसमें की चानक के पीरियड में यहां बारूद बनता था यह इतिहास में है लेकिन वह बारूद का इस्तमाल हाथी वाले सैना को भगाने लिए गोला बनाया जाता था भरूद का और उसको आग लगा करके फेक दिया जाता था और आपने ही सैना को कुछ के मार देता था यह अइसा इतिहास मिला है हम को हम्हारे पास में है हम कलेक्ट करके उसको रखे हुए दूसरा एक चीज और है कि नालंदा इंवर्सिटी के एक रिसर्च स्कॉलर है मुरारी जी अभी तो यहां नहीं है साइद वो आक्सपोर्ट चले जाए हैं तो उनको लाया गया था बाहर से ही उनको यहां पढ़ाने के लिए लेकिन हो सकता है उनको नहीं मन लगा हो जो भी हो वो हमारे पिता ज का जानते था रिसरच स्कॉलर हैं तो उनके हाथ में डच डैयरी मिली थी उस जमाने का अ дост भारी में लिखा हुआ था क्या की मुंगेर से बारूद बनके पटना जाता था पटना में बारूद का पिजारत होता था और यह बारूद समूझे दुनिया के ब्यापारी की पटना आते थे और यहां से खरीद के ले जाते थे और वोग बना करके कि देश जीत थे थे हम लोग बारूत बेचते थे और गायके गोबर पर भास करते थे घुलाम हो गए गायका गोबर नीपते खाने से क्या होगा जाएंगे के किस स्टेज में यही करते रहे लोग हमारे बाद को गुलाम बना दिया स्दीमिट की बात है उसके बाद वह कुछ गैप है चीन वाले का दवाह की वारुद हम बनाया है और हमारा कहना है कि बारुद हम से बहुत धर्म के भीक्षू लोग गया है तो वहां टेकनलोजी दिये हैं और वो लोग बनाया है चुकि मुंगेर की मिट्टी में पोटासियम नाइट्रेट होता उसको यहां खरवा मिट्टी बोलते हैं सफेद सफेद यह होता है और उसको एक मुंगेर में एक शेक्ट था वो लोग उस पोड़ा नब्मिटी को खरोच करके निकालता था उससे नाइटर बनाता था लाइट्रेक्व इसको शोराव बोलते हैं और ओधिन उसको निकालता था वो निकालने वाले जाति को यहाँ नोनियां बोला जाता था आज भी जाती का जो लीष्ट है उसमें नुजियां है में है नुणिया आप जो है सो बिहार में है और का जो गर्वेंट का जाती का स्टी जूल है उसमें तो लोग का करो का का काम कर धे लटर होन यहां मिरका सिम्झ जो है सो आए वो रिवेलियंद तो यह लोग यहां रहे और अंग्रेज की विसेस्था को और अपनी कमजोरी को समझते ह। वो यहां बंदुग बनाना शुरू कि यह उनको टीपु सुल्थान से भी कंटेक्ट था उनके समंदी थे। यहां से बंदुग बंद करके यहां के यहां तो अपने फौज को तो जो देते से देते थे नाव के मौरुफश इस मगर्ड हो करके टीपू सुल्थान के पास में भी जाता था को 20 को पहला रॉकेट हो सक्ता है कि हमारे भात में आपको सुनने में आती सयोगती लगे विश्च को पहला रॉकेट टेकनलोजी देने वाला मुंगेर है यहां से रॉकेट बनके टीपू सुल्टान के पास में जाता था टीपू सुल्टान उसको इस्तेमाल करते थे हाल फिल हाल में कुमा से टीपू सुल्टान एरा का पचास रॉकेट मिला है वह हमने पढ़ा है यह इंडियन एक्सप्रेस में या हिंदू में इसी दो में से कही निकला नूज का कटिंग हमारे पास में है तो अंग्रेज लोग जब टीपू सुल्टान की हत्या किये उनको सही परीद कर दिये तो यहां से वह रॉकेट का नमूना लेकर गए ते और वह रॉकेट आज भी इंग्लेंड के मिजियम में है और कलाम सहब हमारे जो आदर्नीय राष्टपती महोदे थे उस रॉकेट से इंस्पाइड हुए थे उस रॉकेट से इंस्पाइड हुए थे यह व मजल लोडर बंदुक बनने में यहां लोकल कारीगर जो चानक की पिरियेट से ही चला रहा था उसकारीगर को लिए उसकारीगर में में जो है वो दो आदमी थे पीरा बढ़ी और बनोहर लोहार यह दोनों मिलकर के स्टार्ट किये उनका साला गुर्गेंखा था वह अर्मेनिया का था वहां से कुछ कारीगर और लाया जो लेटेश टेकनोलोजी का था यहां बनने लगा यहां पूस जमाने में मजल लोडर बंदुक हटिया में वित्ता थ हम लोगों को इस्टेट था तो हमारे यहां भी था लेकिन जब अंग्रेज का राज पूरा आ गया इस इंडिया कंपणी पूरे आ गई और आर्म सेक्ट आ गया तो सब को काट दिया गया हमको याद है बहुत बच्पन में उसे चुला फुकने के काम में उसके बैरल को कटा बंदू जो घरे घर बनता था उन लोगों को डक्टर स्रीकिस सिंग ने एक जगा जो यहां के मुख मंद्री थे उसको एक जगा एक कैमपस में रखा गया वो जेल का हाता था उसी में और वहां जो है सो जितने गन फैक्ट्री वाल माना जितने भी बनाने वाले थे वह हुए है हमारा अधिकार पर हमको जो है सो गुसा बता तो उन्हों का खतम ही हो गया उसमें भूरी वगए रहे हैं वो लोग का अपना सबसे बड़ा फैक्ट्री था और गजेटियर में उनका नाम है भूरी मिस्त्री का नाम है लेकिन वो लोग नहीं आ सके कानून कैदा के चकर महीं मैं यह अपना उनका सेंटिमेंट में नहीं आये और यहां सबों को लाइसंस दिया गया और यहां बनना सुरू हुआ मजल लोडर लेकिन बाद में मजल लोडर का डिमांड कम हो गया तब यह लोग बनाने ले गई घोड़ा वाला बंदू हैमर गड़ इन लोगों इन बेरा था उसका जो इसिशन्म रौड होता था उसके बै्रल बनाते थे भाद यहां बंदूक एक चीड मुंगेर के बारे में आह unknown नहीं मंगता यह मैंने मीजत का यहां डालतर देख रहे हैं यहां आई हुआ बनाने का यहां जो शिर्टम है वे बनाने का वह एक यह चोटा है लोहा पकड़ रहा है हमारे रीमर को पकड़ रहा है उसी धंग से वह हाथ से देता है तर्म उसमें और यहां के बंदूख में एक और विशेष्टा है मेटल बगर अच्छा किया है पहले तो वेकार था वह इस्टीम पाइप अगरे को मेटल थोड़े और अडिनेर्स मेटेरियल तो है नहीं लेकिन एक विशेष्टा यहां के बैरल में था क्या यहां जो टेपर चोक होता था कि इस तरह से है मनें ग्रेजुली कम होता गया और तब होके निकल गया चोक भैरल जो होता है वह 739 निकला और एक थोड़ा सा एक इंच दुवाया च्छासा नबे किया और निकाल दिया लेकिन नहीं यहां ग्रेजुली बंद करता था और वह होता था ताड के पत्ते से वह जो रीमर है ताड का पत्ता काट काट के चोटा चोटा पैच दिये रहता था और वो बढ़ाते चला जाता तो तो आटमेटिक टेपर हो जाता था उसको यहां के कारीगर लोग तुम पढ़ा लिखा आदमी नहीं उसको गैदूम बैरल गोलते थे गैदूम मनें गाय के दूम कैसा गैदू यहां वह बंदूक टेश्ट में जाने लगा 62 का जब और रू बना तो उसमें मस्ट हो गया कि बिना परूफ टेस्टिंग के बंदू की बाजार में नहीं आएगा सिंग से प्रूफ टेस्टिंग में बढ़र तो लोग सिरू में बहुत परिशान कि इन लोहं को इन लोहं का बहुत बंदूग फेल किया बहुत ठठा यकी कि लोगंा टे ROB DOC यहां मेजर्मेंट में पन कि अच्छा बनाने लगे me shall do tribes आम पिर यह जनकारी नहीं ए लेकिन है कश्य मेजर्मेंट में में कि वेस्ट is कि अब देना है वह देना है अभी भी मना कारीगर है वैसे बंदूख बनाने वाले उसके बाद जमाना बंदूख का खतम बंदूख का जो जमाना खतम हुआ उसमें एक वज़ा है अउनली वन कॉज कि एक कानून बना कि 5 mm से अबब मल्टीपल एमूनेशन बैंड हो गया मने लगों को लगा कि घर में रखेंगे केवल छर्रा बाला बंदूख तो हम इससे अपनी फसल की सुरक्षा अपने जानमाल की सुरक्षा क्या करेंगे बाजार में लगी मिलना बंद हो गया बुलेट भ लगी इंपोर्ट नहीं किया उसको समझ में नहीं आया बुलेट बैंड नहीं था लेकिन समझ में नहीं आया और वह एरा जो दस पांच साल का रहा वह बंदूख के विक्री को मार दिया लोग राइफर लेने लिए तरीकी इसमें तो कुछ नहीं तो चड़ियां मारने वाल फिर को उसके बाद तो जटका पर ही जटका पड़ता गया और अर्थ सास्त्र का नियम है खोटा सिक्का असली सिक्का को मैदान से बाहर कर लेता है लाइसेंसिंग में इतना खिचच होने लगा ब्यूरोक्रेटिक हडल नॉनसेंस इतना ज्यादा हुआ और घूस खोरी तो जो नए पिढ़ी के डियम आए उनको लगा कि यह तो लाइसेंस देने का मतलब है कि पैसा लेके दिये हैं तो देना ही बंद कर दिये और कानून में कहीं रोक नहीं है लेकिन डियम को देना है और यहां जो है सो बुरोक्रेसी पर पॉलिटिशन अब उतने काबिल नहीं जो है सो घम हम नजाज अरह यहां अट्लो कि यहां सुरवाथ दो पहले कटा बनता थ है कटा में क्या होता था कटा का अंगरेजी नाम हुत जान लिए उसको भीडोर तो यहां पहले वही बनना शुरू हुआ वो लोग जो है सो चुटभया क्रिमनाल और लोग रखने लगे लेटर ओन टेकनलोजी का जवाना है यहां जो है सो बाहर गन फेक्ट्री वाले लोग को तो खोलने भी नहीं आता है अटा कर्टा बाहर वाले वो यह लोग थे वो लोग टेकनलोजी कहीं से लाए और टेकनलोजी लाए यहां अटॉम्टिक-पिस्ट्ल बनना सो वह उग्वा ओड्यकि पिस्ट्ल दो तरह का यहां नाजाज बनता है एक बरेटा का फ्रेंब रहता है लेकिन सिस्टम, उसमें में कर ौल्ट ट के कटेगरी में नहीं आता है उसके बाद यहां तो स्टेंगन भी बनने लगा उसके बाद के सहतालीस बगरे भी बनने लगा पकड़ा भी गया तो पुलीस तो पकड़ रही है और अब लोग भाग करके जंगल पहाड में चले गया है इस समझ में हमारा एक डिटेल इंटर्व यू एक घंटा का ललन टॉप एक चैनल है न्यूट चैनल है उसमें हमारा मुंगेर के इस पर है आप लोग देख लिजेगा उसमें और ज्यादे पिस्तारतें भी है और हाँ एक चीज और आपको बता दें होलो पॉइंट बुलेट जो आप लोग इस्तामाल करते हैं वह था और मुंगेर के कारीगर नहीं बनाया था वह अफगान वार में ब्रिटिस अफगान वार में इस्तामाल किया था तो उसको स्टापिंग पावर के लिए यहीं का कारीगर लोग ही याद किया था हम समझते हैं आप तो यह इंडस्ट्री लगभग मृत्यप्राय हो गया इसको मार दिया सरकार में धाका के मलमल को अंग्रेज ने मारा और हाथ से बनाने वाले बंदूप को आपने सरकार में मार दिया अब यहां एक दो कंपनी पंप एक्शन बना रही है शुरूआत है हमन हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब काहें ने करते एक महिना में एक एक डेड़ लाख आदमी हमारे वीडियो को देखते हैं लेकिन सब्सक्रीप्शन के नाम पर 15-20 ही होता है महिना में यह हमारे लिए कश्ट दायक है गूगल हमको एक पैसा नहीं देता है प्रड़ कि तुके से थाणिए यूट्यू थेफ़ खीड़ को दो डिए हमारे लूट्यू थे बच्ट्सक्राइब काहें सक्राइब को दो ऑ्रग्यूशन काहें सब्सक्राइब को दो करता हैं।